Hello everyone, welcome back to the channel. Friends, आज का ये वीडियो होने वाला है ये ड्रेस का peplum top का full cutting and stitching tutorial. So इस वीडियो में आप बहुत कुछ देखेंगे कैसे एक साड़ी को हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं फुल peplum dress बनाने के लिए और कैसे उसके हर एक पार्ट को यूज़ करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मेरे पास ये तीन चीज़ें हैं, साड़ी है, लाइनिंग है और एक ये ब्लाउज़ का फैब्रिक जो कि अस्सी सेंटीमीटर मैंने अलग से लिया है। देख लेते हैं साड़ी को। साड़ी है कुछ ऐसी, नीचे इसके बॉर्डर है और इसमें फॉल भी लगा हुआ है और इसमें पल्ले पार्ट पल्ला पार्ट भी है, आंचल जो है आपका। सबसे पहले हम इसका ये जो पूरा नीचे का डाउन वाला बॉर्डर है ये पार्ट पूरा अलग कर लेंगे। ये कुछ दस से पंद्रह इंचेस का है और उसके बाद हम इसका फॉल भी निकाल लेंगे और पल्ला पार्ट, आंचल का जो पार्ट है उसे भी कट करके अलग रख लेंगे। फिर ये जो प्लेन पोर्शन है इसको कैसे यूज़ करना है वो आगे आप इसमें देखेंगे। तो चलिए पहले अलग कर लेते हैं। सो गाइज़, ये मैंने नीचे का पार्ट अलग कर लिया है, ये हम बाद में यूज़ करेंगे। ये मैंने इसका वो भी निकाल के रख लिया है। अब देखिए, हमें बनाने के लिए मैंने लाइनिंग फैब्रिक लिया है। सबसे पहले टॉप बनाएंगे। टॉप में बिना फ्रिल वाला हिस्सा वेस्ट तक का हमें पहले कटिंग करनी है। उसके मेजरमेंट मैंने स्क्रीन पर दे दिया है, इसके अकॉर्डिंग ही हमें कटिंग करनी है। तो मैं शोल्डर ले रही हूँ इसके अकॉर्डिंग ही छः इंच और ऐसे ही मैंने सिक्स इंचेस का ही मैंने आर्म होल लिया है। इन दोनों को मैंने मिला लिया है। उसके बाद बस्ट लेंगे। सब मैंने इसकी मेजरमेंट यहाँ दे दिया है। अगर आपका बेबी का मेजरमेंट कुछ और है तो आपको उसके अकॉर्डिंग करने करना है। मैं इसके अकॉर्डिंग कर रही हूँ। उसके बाद ये जो लेंथ है, मैंने लेंथ प्रॉपर ही ली है जितना मुझे ब्लाउज़ का वेस्ट एरिया तक चाहिए। उसके बाद पूरी मेजरमेंट की ड्राफ्टिंग हमने लाइनिंग फैब्रिक में की है। आर्म होल की गोलाई मैं दे रही हूँ। अब आता है नेक पार्शन, नेक को करना। तो ढाई इंच की मैंने चौड़ाई ली है, गहराई आप अकॉर्डिंगली लेंगे। फ़िलहाल दो इंच की ले रहे हैं। फ़िलहाल बैक इंच बैक का ही मैं दो इंच का ही ले रही हूँ, बैक वाले का ही कटिंग करना है। फिर जब फ्रंट का हम कटिंग करेंगे उसकी हम बाद में ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ मैंने कर लिया है, फ्रंट का मैंने फोर इंचेस लिया है, बैक का मैंने टू इंचेस लिया है। बट कटिंग ध्यान रहे, कटिंग हमें बैक पोर्शन की ही पहले करनी होती है। शोल्डर्स हाफ इंचेस तक डाउन करेंगे, इसको कटिंग कर लेते हैं।
फ्रेंड्स कटिंग मेरी हो गई है। देखिए मैंने टू पार्ट्स कट करके अलग रख लिए हैं। अब सेम हमें जो मेन फैब्रिक है साड़ी का प्लेन वाला पोर्शन है उसका मैंने लिया है। डबल फोल्ड में कपड़ा ऑलरेडी है, अब मैंने फोर फोल्ड कर दिया है, वन मोर फोल्ड। अब इसके ऊपर इसको रख के ट्रेस करेंगे और कटिंग कर लेंगे। अगर आप ऐसे कटिंग ना कर पाए तो पहले पिन से सेट करके कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल ऐसे ही कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट और सेंसिटिव डेलिकेट कपड़ा है, इसको बहुत ज़्यादा संभाल के करना पड़ेगा, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, बट वो हम स्टिचिंग करते समय मैनेज कर लेंगे। तो ये मेरे दोनों पार्ट कट के रेडी हो गए हैं। अब आता है फ्रंट पार्ट में नेक डिज़ाइनिंग करना। नेक डिज़ाइनिंग के लिए मैंने ये ब्लाउज़ पीस का फैब्रिक लिया है अलग से। इस पे मैंने पहले लाइनिंग फैब्रिक लिया है। लाइनिंग फैब्रिक की लंबाई मैंने ली है नौ इंच, चौड़ाई मैंने ली है दस इंच। सेम मेजरमेंट का हम ये ब्लाउज़ का फैब्रिक भी कट कर लेंगे। चलिए मेरी कटिंग हो गई है। अब इसे ऐसे डबल फोल्ड करके शेप देना है। जो हमारा यू शेप है वो हम इस पे दे देंगे इस तरीके से रखते हुए। ये जो अनइवन कपड़ा है उसको कट करने के लिए बस मैंने स्केल से लाइनिंग करी है, बाकी इसकी ज़रूरत नहीं है, वो स्टिचिंग करते समय ही हो जाएगा। ये मैंने यू शेप इसमें दे दिया है। अब इसको ऐसे ही स्टिच कर लेंगे। मेन फैब्रिक मेन फैब्रिक जो है, जो ब्लाउज़ का मेन फैब्रिक है उसका सीधा पार्ट अंदर की तरफ होना चाहिए और फिर हम इसको स्टिच करके पलट लेंगे ताकि फिर सीधा पार्ट बाहर आ जाए। इस तरीके से हमें इसे स्टिच करना है। देखिए मैं दिखाती हूँ अभी आपको। देखिए मैंने सीधा पार्ट अंदर किया है। अब ऐसे करके हमें इसे स्टिच कर लेना है ऐसे। सो गाइज़ ये स्टिच मैंने कर लिया है। अब इसको जितना भी बचा हुआ ये है इसको फिनिशिंग देते हुए फिर हमें पलट के प्रेस ज़रूर करनी है। प्रेस करना बहुत ज़रूरी है। प्रेस कर लेंगे।
गाइज़, मेरे चैनल पे इसके जो बॉटम है उसका वीडियो भी मैंने अपलोड किया है, अगर आप उसे देखना चाहते हैं मैंने कैसे उसको बनाया है तो वो भी आप देख सकते हैं। बहुत क्यूट सा ड्रेस बन के रेडी हुआ है। और अगर आपको मेरे आइडिया पसंद आता है, मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी आप कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, because मैं ऐसे ही क्यूट क्यूट सी ड्रेसेस बना के अपनी डॉटर्स को पहना के अपने चैनल पे अपलोड करती हूँ, सो that आपको भी आइडिया मिल जाए आप और कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं अपने साड़ीज़, दुपट्टाज़, जो भी आपके पास कपड़ा है। तो चलिए अब हम इसे अब हमें लगाना है ये मेन फैब्रिक में नेक को। तो उसको लगाने के लिए अब देखिए मैंने इस तरीके से रखा है, इस तरीके से हमें इसे सीधा ही रखना है, हमें इसे पलटना नहीं है। तो सबसे पहले पिन से सेट ज़रूर कर लेंगे, सिक्योर ज़रूर कर लेंगे, because ये कपड़ा बहुत सॉफ्ट है, जो साड़ी का है वो बहुत हिलेगा, बहुत मुश्किल हो जाएगी, गला टेढ़ा बन सकता है। सो पहले ऐसे सिक्योर कर लेंगे जैसे मैं कर रही हूँ। मैंने इसे सिक्योर कर लिया है। यहाँ पे मैं एक लेस भी यूज़ करना चाहती हूँ, आप चाहते हैं तो कीजिए, नहीं मेरे पास रखा था इसीलिए मैं यूज़ कर रही हूँ और वो मैच भी हो रहा है इसके साथ, ब्लू डॉट के साथ, तो मैंने उसको लगा लिया। आपकी मर्ज़ी, आप कैसा भी लगाएं, क्या लगाएं। मैं इस तरीके से इसको लगाने वाली हूँ। तो मैं अभी इसको आपको फाइनल दिखाती हूँ नेक बनने के बाद। सो गाइस, नेक ऐसे बन के रेडी हो गया है। अब इसे हमें जो लाइनिंग है इसके साथ अटैच करना है। तो देखिए मैंने सीधा पार्ट सामने रखते हुए उसके ऊपर लाइनिंग रख के स्टिच देना है और लाइनिंग पे हमें नेक ज़रूर ड्रॉ करना है। मैंने नेक इसमें ड्रॉ नहीं किया है, तो चलो मैं पहले नेक ड्रॉ कर लेती हूँ फ्रंट के लिए। थोड़ा सा गहराई चार इंच की देते हुए, देखिए चार इंच की गहराई देते हुए शेप दे देंगे गले की और इसको कट करके फिर मेन फैब्रिक पे रख के इसको स्टिच देंगे। मैं इसे लगाते समय भी पिन से सिक्योर कर रही हूँ क्योंकि बिल्कुल भी अगर ऊपर नीचे हुआ तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो मैंने ये स्टिच कर लिया है। अब जो नेक मैंने लग बनाया है उसको हम कट कर लेंगे और पूरा जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करने के बाद इसको पलट लेंगे।
तो देखिए कितना क्यूट अभी ये नेक पोर्शन लग रहा है। अब इसको प्रेस ज़रूर कर लेंगे, पूरे कोने अच्छे से निकाल के हमें इसे प्रेस करना है। बैक का भी इस तर, इसी तरीके से बना लेंगे। बैक में डिज़ाइन नहीं देना है, बैक को सिंपल लाइनिंग को मेन फैब्रिक से अटैच करना है, वो मैंने कर लिया है। अब इसे भी पलट लेते हैं। पीछे मैं ज़िप लगा रही हूँ। ज़िप लगाने के लिए ऐसे कपड़े को डबल फोल्ड करके यहाँ पे एक मार्क मार्किंग कर लेंगे स्केल से, चौक से। फिर इसमें एक कच्ची सिलाई दे देंगे, रॉ स्टिच दे देंगे। उसके बाद ज़िप को ऐसे खोलना है इस तरीके से। अब इसे देखिए मैं जिस तरीके से दिखा रही हूँ इसी तरीके से हमें लगाना है ज़िप को। ऐसे इसको पलट के स्टिच दे देंगे। मेरे को मैं ज़िप लगाने में इतनी परफेक्ट नहीं हूँ, बट मैं अपना अभी तक मैं जैसे लगाती हूँ वही तरीका इसमें दिखा रही हूँ। मैंने ये लगा लिया है ज़िप को। देखिए बंद करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा, दिख रहा है I know, but क्या करें मुझे ऐसा ही आता है। चलिए अब इसे बीच में से कटिंग करनी है, ओपन करना है। जो हमने स्टिच दिया था बीच में रो, उसी को उसी के ऊपर कट करना है। ज़िप नहीं कटनी चाहिए, ये हमें ध्यान देना है, इसलिए ज़िप को हटाते हुए ऐसे कट कर लेना है। सी ये बन गया है। अब एक्स्ट्रा ज़िप कट कर लेंगे और इस पर एक स्टिच दे देंगे ऊपर से फिनिशिंग वाली। ऐसे जो ज़िप का एक्स्ट्रा ऊपर का पार्ट है उसे मोड़ते हुए एक स्टिच दे देंगे। गाइज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा मेरा वीडियो, और कुछ आप, आपकी एडवाइस है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर दीजिए। ये देखिए मेरा लग गया है ज़िप। अब चलिए अब हमें बैक बैक पोर्शन और फ्रंट पोर्शन को शोल्डर से अटैच करना है। शोल्डर से अटैच करने का तरीका वही है, सीमलेस अटैच करना है ताकि हमें ये स्टिच ना दिखे। तो ये जो एक पार्ट है उसे हम उल्टा कर लेंगे। तो ये जो मेरा आगे का पोर्शन है मैं इसको उल्टा कर रही हूँ, ये मैंने उल्टा कर लिया है। अब देखिए इस तरीके से हमें रखना है कि दोनों का सीधा, मतलब जो मेन फैब्रिक वाला पार्ट है वो ऊपर दिखना चाहिए। फिर उल्टे बैक पोर्शन को मैंने अंदर घुसा के इस तरीके से यहाँ शोल्डर को अटैच करना है। तो देखिए कितना ब्यूटीफुली सफाई से शोल्डर अटैच हुआ है। देखिए तो ये तरीका बहुत यूज़फुल है, बच्चों के लिए बहुत यूज़फुल है। एक्चुअली बच्चों को चुभता नहीं है स्टिच, ये बहुत ध्यान रखना पड़ता है बच्चों के लिए। अब साइड स्टिच दे देंगे फिटिंग की, मेजरमेंट एक बार फिर से करके जितना हमारा मेजरमेंट है उतना फिर साइड से स्टिच देना है। सो, ये मेरा अपर पोर्शन रेडी है। नाउ अब हमें इसमें फ्रिल लगाना है। अपर पोर्शन को मेजर कर लेते हैं कितने का बना है। ये मेरा लगभग ग्यारह पॉइंट पाँच का बना है। मुझे छब्बीस इसको रेडी चाहिए था, तो अब मैं इसमें अराउंड पंद्रह और सोलह का फ्रिल लगाऊंगी। तो फ्रिल मैं ये लगा रही हूँ, मेरे पास एक्स्ट्रा फैब्रिक है, इसमें से मैंने पंद्रह इंचेस कट करके इसे लगा रही हूँ। फ्रिल की विड्थ आप कितनी भी रख सकते हैं, जितना आपको घेर वॉल्यूम पसंद है नीचे। मैं फ़िलहाल अपने हिसाब से रख रही हूँ, जितना वॉल्यूम आपको पसंद है उतना आप रखिए। इसमें हमें फ्रिल्स देनी है। इसको लगाने के दो तरीके हैं, या तो आप फ्रिल पहले इसमें गैदरिंग पहले कर लीजिए या फिर साथ में अटैच करते हुए गैदरिंग कीजिए। तो सबसे पहले साइड से इसको अटैच कर लेंगे, मतलब पूरा राउंड बना लेंगे। उसके बाद ऐसे अटैच करते हुए इसमें गैदरिंग देते जाएंगे। तो देखिए मैंने उसमें उसकी मैचिंग ब्लू लेस भी लगा दी है वेस्ट एरिया में। अब आता है थोड़ा जो मेरी ये फ्रिल बनी है इसके नीचे बॉर्डर में बॉर्डर लगाना। तो जो साड़ी का एक ब्लू बॉर्डर था वो इसमें मैं लगा रही हूँ। ये बॉर्डर मेरा साड़ी में से ही निकला है, मैंने अलग कर लिया था, इसी को मैं इसमें लगा देती हूँ। तो चलिए देखिए लगने के बाद ये कैसा लगता है। तो फाइनल लुक देखिए कितना क्यूट है। अब इसमें आती है स्लीव लगाने की बारी। स्लीव के लिए मैंने डबल फोल्ड में ये रखा है कपड़ा, अब इसको वन मोर फोल्ड कर दिया है। सिंपल स्लीव की कटिंग करनी है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ सिंपल ही करनी है। इसमें मैं लाइनिंग नहीं लगा रही हूँ क्योंकि स्लीव थोड़ी ट्रांसपेरेंट ही मुझे सही लग रही थी, तो मैं वैसे ही बना रही हूँ। थोड़ा मार्जिन रखते हुए मैंने स्लीव की कटिंग कर ली है। देखिए दोनों स्लीव एक साथ रेडी हो गई हैं। तो फ्रंट के लिए जो हम शेप देते हैं लीफ का वो भी दे देंगे। ये मैंने आपको कहा ना ये कपड़ा बहुत सॉफ्ट है ना, तो फिर थोड़ा स्लीव का कटिंग भी टेढ़ा मेढ़ा आपको दिख रहा होगा, बट कोई बात नहीं, हम वो मैनेज कर लेंगे अटैच करते हुए। अब आता है स्लीव में भी डिज़ाइनिंग करने की बारी। तो बॉर्डर लगा देंगे, साड़ी का बॉर्डर है और एक अलग से मैंने लेस का बॉर्डर ला के रखा था वो लगाना है, पर उससे पहले इसको हेम कर लेंगे। ऐसे हेम करके फिर बॉर्डर ऐसे लगाएंगे, पहले ब्लू फिर वो कुछ दूरी पे। वो डिज़ाइनिंग आपके ऊपर है, आप जैसा करना चाहें। मैंने ऐसे किया है, ऐसे करने के बाद ये इस तरीके का बना है। तो चलिए अटैच कर लेते हैं स्लीव को कुर्ती में। इसके बाद एक लास्ट स्टेप हमारा रह जाएगा।
कितनी क्यूट ये कुर्ती लग रही है, देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अब हम इस पे लेस लगाएंगे साइड में, लेस लेस नहीं सॉरी डोरी लगाएंगे, टैसल्स लगाएंगे। टैसल्स के मैंने स्क्वायर में ये दोनों कपड़े काट के रखे हैं, साड़ी का और ब्लाउज़ का, और मेरे पास ये डोरी है। अब देखिए इसकी मैं इस तरीके से टैसल बना रही हूँ। टैसल लगाने का तरीका वो है कि जब हम साइड से टाई करेंगे इसको तो थोड़ा सा टाइट हम कर सकते हैं अपना ड्रेस को। तो मैंने इस तरीके से टैसल्स को लगाया है, देखिए इस तरीके से थोड़ा सा टाइट हो जाएगा वो। कितना क्यूट लग रहा है। So guys, this is the final look of my dress. अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.